आपको केवल यही करना है कि आप एक पूर्ण विक्सित जीवन के रूप में उपर उठें और चमकें क्योंकि जब आप बहुत अच्छा कर रहे होते हैं तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है तब वो नहीं पूछेंगे सुबह उठने के बाद मैं कैसे प्रेरित रहूँ आपको एक प्रेरित व्यक्ति नहीं होना चाहिए आम तोर पर जब हम किसी को प्रेरित हुआ कहते हैं तो इसका मतलब होता है उनका अपना कोई अजंडा है जीवन का कोई अजंडा नहीं है ये आपके लिए एक पूर्ण विक्सित जीवन होना है एक जिंगूर पूर्ण विक्सित जिंगूर होने की कोशिश कर रहा है एक केंचवा पूर्ण विक्सित केंचवा होने की कोशिश कर रहा है एक पक्षी पूर्ण विक्सित पक्षी होने की कोशिश कर रहा है, एक पेड़ पूर्ण विक्सित पेड़ होने की कोशिश कर रहा है, एक मनुष्य को भी पूर्ण विक्सित मनुष्य होने के लिए प्रयास करना चाहिए, हमारा बस यही काम है, पर हम में से हर कोई अपना आया ना, वो कहां हैं, वो सारे लोग, आपको लगता है वो सभी मूर्ख थे, वो सभी मूर्ख थे और वो मर गए, कैसा है, नहीं, वो भी आपकी ही तरह थे, शायद वो भी अधिकारी रहे हों, शायद वो राजा रहे हों, आप से भी बढ़ कर, हर तरह की चीजे हैं, अब थोड़ा सा समय और जीवन एक छोटी सी चिंगारी है आपका बेटा कितना बड़ा है सर? 25 तो 27 साल पहले वो कहां था सर? तो अगर कोई यहां नहीं है तो हम कहते हैं कि वो मर चुके हैं, है ना? 27 साल पहले वो मर चुका था हम उसे 100 साल देंगे सर 80 साल बाद वो फिर से मर जाएगा हम? आया ना? तो 27 साल पहले वो कितने समय तक मरा रहा था सर? हम? लंबे समय तक तो 85 साल या 80 साल बाद वो कितने समय तक मरा रहेगा सर? बहुत लंबे समय तक तो हम सभी बहुत लंबे समय तक मरे रहेंगे हम बहुत ही थोड़े समय के लिए जीवित हैं हां? बहुत ही थोड़ा सा समय हैं मैं चाहता हूँ आप इसकी और इस त्रिष्टिकोंड से देखें आप कितने समय तक मरे रहेंगे? आप कलपना नहीं कर सकते तो मान लीजिए हम 10,000 साल तक या 1,000,000 साल या 10,000,000 साल तक मरे रहते हैं ठीक है? उसके तुलना में आप कितने समय तक जीवित हैं? बहुत-बहुत छोटे समय तक जिसे आप जीवन कहते हैं वो एक छोटी से चिंगारी है आपको अकेली चीज यही करनी है कि आप उठें और एक पूर्ण विक्सिद जीवन के रूप में प्रकाशत हो जब हमारे आसपास किसी चीज की जरूरत होगी तो हम स्वाभाविक रूप से उसे करेंगे क्योंकि जब आप अद्भुत रूप से अच्छा कर रहे होते हैं तो आप वही करेंगे जिसकी जरूरत है, है ना? जब आप दुखी होंगे, तब आप प्रेरित होंगे, हाँ? मुझे बताइए, जब आप बहुत खुश होते हैं, क्या आपने खुद की ओर देखा है? आप कितने अच्छे और अद्भुत होते हैं, आप किसी के लिए कुछ भी करने को तयार होंगे अगर ज़रूरी हो, तो पीछे की ओर जुख जाएंगे, हाँ ना? जब आप थोड़े परिशान होते हैं, ये कितना मुश्किल है, इसलिए अपने बच्चों को किसी चीज से प्रेरित होना मत सिखाइए ये सारी बगवास पश्चिम से आ रही है, ये सभी सेल्फ हेल्प किताबें, खुद को प्रेरित कीजिए, आत्म विश्वास पैदा कीजिए, अपने आप पर यकीन कीजिए, आपने भगवान पर यकीन किया और इस दुनिया को इस हद तक नश्ट कर दिया, अब आप इतना देखना है कि अभी ये अपने पून संभव स्तर पर कैसे हो, अगर ये पून रूप से जीवित है, तो ये वो सब करेगा जो ये कर सकता है, है ना, जो ये नहीं कर सकता, उसे ये वैसे भी नहीं करेगा, अगर आप सुबा किसी पक्षी को देखें, यहाँ पक्षी है आप जानते हैं, आप कहां से आएं सर, दिल्ली, तमिलनाटू चन्नाई, चन्नाई कववे को छोड़ कर शायद वहाँ कोई पक्षी नहीं है, तो अगर यहाँ आप कोई पक्षी देखते हैं सर, छोटा पक्षी, सुभा में ये वो सब कुछ कर रहा होता है जो ये कर सकता है, ह बिल्कुल ठीक है, एक कीडा वो नहीं कर सकता, जो एक पक्षी करता है, एक पक्षी वो नहीं कर सकता, जो एक हाथी करता है, एक हाथी वो नहीं कर सकता, जो हम करते हैं, हाया ना, लेकिन हमें वो करना चाहिए, जो हम कर सकते हैं, जो हम नहीं कर सकते, वो कोई माइने नहीं रखता जो हम कर सकते हैं वो जरूर होना चाहिए इसके लिए आपको बस यही समझने की जरूरत है कि जीवन एक छोटी सी चिंगारी है यह बस बुप बुप और खत्म आपको समझ आए कि क्या हो रहा है उससे पहले ही आप जा चुके होते हैं जब तक आप दुखी ना हो दुखी लोगों का जीवन बहुत लंबा होता है सिर्फ उन्हें लगता है कि जीवन लंबा है अगर आप बहुत खोश हैं तो पुफ इससे पहले कि आप जाने की क्या हो रहा है यह खत्म हो जाएगा क्या आपने किसी खास दिन के और ध्यान दिया है आप बहुत खुश थे 24 गंटे यूही निकल जाते हैं थोड़े दुखी 24 गंटे 10,000 साल जैसे लगते हैं हाया ना इसलिए समय बहुत रिलेटिव या सापेक शनुभव है पर अगर आप इससे तुलना करते हैं कि आप कितने समय तक मरे रहेंगे आप लाखों सालों तक मरे रहेंगे आप बस थोड़ा सा ही जीवित रहें इस बार किसी भी चीज से प्रेरित मत होईए आपको बस यही करना है कि आपको एक पूर्ण विक्सिट जीवन बनना चाहिए पचीस साल का लड़का उसे एक प्रेरित मनुष्य नहीं बनना चाहिए उसे सिर्फ जीवन का एक विसफोट होना चाहिए उसके बाद वो नहीं पूछेगा मैं सुभा उटने पर प्रेरित कैसे महसूस करूँ आप किस चीज को लेकर प्रेरित है किसी चीज से नहीं अगर आप जीवित हैं तो अपने बिस्तर से उच्छल खड़े होंगे है न None पर अब जिस तरह हम खाते हैं जिस तरह हम सांस लेते हैं इस तरह हम चीजें करते हैं, और नशीली चीजें, वगर, सब कुछ, आम तोर पर शरीर मरना चाहता है, यह जीवत नहीं रहना चाहता, लोग, आपको पता है, यह सब कुछ पश्चिम से है, लोगों ने इस संस्कृति का निर्मान किया, वो क्या है, भगवान का शुक्र है, आकड़े दर्शाते हैं, सत्तर प्रतिशत अमेरिकी अपने काम से नफरत करते हैं, ना पसंद नहीं, बलकि घ्रणा, पांच दिनों तक अगर आप कुछ हैसा करते हैं, तो मुझे नहीं पता कि आप वीकेंड का आनंद कैसे उठाते हैं, वीकेंड में सिर्फ इतना होता है, कि आप बेहोशी के हालत में होते हैं, या तो आप शराप प्ये होते हैं, या ड्रग्स लिए होते हैं, या किसी चीज में लिप्थ होते हैं, ठीक है, उसके परे कोई बड़ा आनंद नहीं घटे थोरा हैं, हाया ना, सत्तर प्रतिशत लोग अपने काम से नफरत करते हैं, आ आपको वो नहीं करना चाहिए, कोई न कोई उसे हमेशा करेगा, हलो, कोई मेरे पास आता है, वो एक मल्टिनेशनल कंपनी को चलाते हैं, एक वैश्विक CEO, वो एक परिशान अवस्था में आते हैं और सद्गुरू मैं इसे सहन नहीं कर सकता, वो हर रोज मुझे पर बहुत ज़्यादा दबाव डाल रहे हैं, मैं इसे नहीं संभाल सकता, तो मैंने उनके और देखा, अपने हाथ उठाए और कहा, आपको काम से निकाल दिया जाए, ओ सद्गुरू, सद्गुरू, आप क्या कह रहे हैं, मैंने का, आरे, आप कितना ज़्यादा कश्ट उठा रहे हैं, इसका क्या मतलब है, अगर आपको निकाल दिया जाता है, तो कम से कम आप समुदर के नारे टहल सकते हैं, शायद कोई और इस काम को आपसे थोड़ी ज़्यादा खुशी से करें, क्या आपको लगता है, आप ही धर्ती को घुमा रहे हैं? हलो? तकलीफ क्या है, क्या आप ही धर्ती को घुमा रहे हैं? क्या आप ही से सूरज के चारो और घुमा रहे हैं? सब कुछ मुफ्त है, है ना? हलो? सब कुछ मुफ्त है, आपको बस एक पूर्ण विक्सित जीवन बनना है अपने आपको बहुत ज़्यादा धार्णाओं, दर्शनों, मान्यताओं, बेतु के विचारों और भावनाओं से बांद कर आप जो हैं उससे कम मत हो ये, नहीं, आप जो हो सकते हैं उससे कम कभी नहीं होना चाहिए आपको किसी दूसरे जितना अच्छा नहीं बनना है, और आप कभी हो भी नहीं सकते, क्योंकि सभी अलग हैं पर आप जो हो सकते हैं, उससे कम नहीं होना चाहिए तो आपको इसके लिए प्रेड़ना की जरूरत नहीं है आपको जीवन्तता की जरूरत है 25 के उम्र में अगर आप बहुत जीवन्त नहीं है तो आपको थोड़े सहरे की जरूरत है चन्नाई आम तोर पर सुबा सुबा जीवन्त होता है ये बैंगलोर की तरह नहीं है बैंगलोर दस बजे उठता है चन्नाई आम तोर पर सुबा पांच बजे से ही जीवन्त हो जाता है इसलिए अपने बच्चों को प्रेरित मत कीजे ये ज़रूरी नहीं है आपको देखना है कि वो कैसे आनंद पून और जीवन्त रहते हैं इसमें उनका शरीर और उनके बुद्धी सबसे अच्छे तरीके से काम करेंगे अरे क्या वो बस खुश रहेंगे और कुछ नहीं करेंगे आप मुझे बताईए आप खुश होते हैं तब ज्यादा करने को इच्छुक होते हैं या दुखी होते हैं तब जब आप खुश होते हैं तब जिसकी भी जरूरत होती है आप उसे करने को तैयार होते हैं है ना जब आप बहुत खुश होते हैं, तो आप अपने भोजन, अपनी नींद को छोड़ने के इच्चुक होंगे, और जो करने की ज़रूरत है उसे करेंगे, है ना? जब आप नाखुश होते हैं, ओ, आप से कोई काम करवाना कितना मुश्किल है, हाँ या ना? तो एक पत्नी ने अपने पती को टेलेग्राम भेजा, जो एक तीन महिने की ट्रेनिंग पर था, आई एस, उसने एक टेलेग्राम भेजा, चिंता करनी शुरू कर दीजिए, बागी समचार खत में लिखूंगी, खुद के साथ ऐसा मत कीजिए, पच्चीस की उम्र में आप चिंता करनी शुरू कर दीजिए, बागी सब पीछे आ जाएगा, अगर आपको तनाव, बेचैनी महसूस हो रही है, तो आपकी अपनी बुद्धी आपके खिलाफ हो गई है, अगर आप ये समझते हैं, कि सारा मानवी अनुभव भीतर से आ रहा है, तो आप खुद को पूर्णता की ओर कैसे नहीं ले जा सकते, इनर इंजिनेरिंग का वास्ताविक अर्थ है, खुद को ऐसी अवस्था में ले कराना, जहां मनुष्य होने की आपकी सारी ख्रमताएं आपके लिए काम करती हूँ. झाले बापके लिएमी ऑपके लिए, ऑस सकते, सारी ख्रमताएं भीतर से रहा है! झाले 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 ये नहीं होने का वास्ताविक है, जहां मनुष्य है, जहां मनुष्य हैं।